मदर्स डे के उपलक्ष्य में शहर का नेल्सन हॉस्पिटल लाया है फ्री कंसल्टेशन दिनांक 13 से 21 मई तक। तो आज ही नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर अपनी अपॉइंटमेंट पक्की कर लें।
यवतमाल जिले का दिग्रस शहर इन दिनों मानो मवेशियों और पालतू जानवरों के तबेले में तब्दील हो चुका है। पालिका प्रशासन की अनदेखी के कारण बाजार की प्रमुख सड़कों से लेकर सरकारी दफ्तरों के परिसर में मवेशियों का डेरा लगा रहता है। पेश है संवाददाता जुबेर खान की यह खास रिपोर्ट।
दिग्रस शहर की सड़कों पर खुलेआम विचरण कर रहे मवेशियों के इस झुंड के तेवर भारत घूमने आए विदेशी पर्यटकों के जत्थे की तरह निश्चिंत और खुशहाल नजर आते हैं। जहां मन किया वहां सैर सपाटा शुरू किया और जहां दिल किया वहां डेरा जमा दिया। कभी-कभी लगता है कि ये मवेशी इंसानों से ज्यादा सियासी हो चले हैं, क्योंकि भीड़-भाड़ वाली जगह देखते ही ताल ठोक कर ये मवेशियों का झुंड कभी अपनी कॉन्फ्रेंस लगा देता है तो कभी भीड़-भाड़ वाली जगह हो या संकरे रास्ते हो, जहां तहां अपनी कॉर्नर मीटिंगें और सभाएं शुरू कर देता है। सड़कों और बाजारों में ही नहीं, इनकी पहुंच तो सरकारी कार्यालयों तक भी है। तहसील हो, ग्राम पंचायत हो, इन सभी कार्यालयों के प्रांगण में इनके सम्मेलन अक्सर आयोजित होते रहते हैं। ऐसा लगता है मानो किसी पार्टी ने जैसे सरकारी सुरक्षा में किसी नामालूम विषय पर गुप्त चर्चा आयोजित की हो। बहरहाल मवेशियों की इस कारगुजारी से दिग्रस शहर की जनता हर बार वैसे ही त्रस्त हो चुकी है जैसे किसी नेता या पार्टी के शक्ति प्रदर्शन के लिए निकाली गई रैलियों से ट्रैफिक जाम के वक्त होती है। नेता का काफिला तो फिर भी गुजर जाता है, लेकिन इन अड़ियल मवेशियों का काफिला अपनी हठधर्मी पर अड़ा रहता है। बेचारे लोग ही इनके बीच से अपनी जान बचाते हुए जैसे तैसे निकलकर अपना रास्ता नाप लेते हैं। और यह समस्या किसी एक दिन या एक हफ्ते की नहीं, बल्कि 12 महीने में हर दूसरे दिन मवेशियों के झुंड रास्ता रोको आंदोलन की तर्ज पर सड़कों पर उतर आते हैं। शहर के आर्नी नाका पुल पर स्थिति सबसे विदारक है, क्योंकि इस पुल पर रेलिंग या कठड़े नहीं है। बीते वर्ष आई बाढ़ में कठड़े बह गए, जिस वजह से इस पुल से गुजरना खतरनाक साबित हो रहा है। ऐसे में इस पुल पर डेरा जमाने वाले मवेशी दुर्घटनाओं का रिस्क बढ़ा रहे हैं। शहर भर में फैली इस विकराल समस्या के पीछे न सिर्फ मवेशियों के मालिक जिम्मेदार है, बल्कि नगर पालिका प्रशासन की अनदेखी भी इसके लिए उतनी ही जिम्मेदार है। शहर में कांजी हाउस यानी कोंडवाड़ा होते हुए भी शहर में खुले में घूमने वाले मवेशियों के साथ ही उनके मालिक भी बेपरवाह हो चुके हैं। इन मवेशियों को काबू कर इन पालतू जानवरों के मालिकों को सख्त ताकीद देने की मांग शहर की आम जनता नगर पालिका प्रशासन से कर रही है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।